नमुश्कार दोस्तों परवल बारिश के दिनों में पाये जाने वाला एक बहुत अच्छा शाक है परवल पॉइंटेट गार्ड या पटोल यह एक बहुत अच्छा शाक है और इसमें जो है वाइटेमिन A, वाइटेमिन C, वाइटेमिन B12 उसके अलावा मिनरेल्स में मैंगनेशियम, कौपर, कैल्शियम, आइरन, सलफर, पोटेशियम और फाइबर पाये जाता है इसका अर्ण यह लगू, रुप्ष, और कफ और पित्त का नाश करता है बहुत अच्छा एंटी ऑक्सिडेंट है वाइटेमिन A और C जो होता है वह बाडी में जो फ्री रेडिकल्स डिवलप होते हैं उन्हें खत्म करता है इसलिए सीरियस सीरियस प्रॉब्लम भी कंट्रोल करता है जिन लोगों को अपना बाडी वेट कंट्रोल करना है, रिडियूस करना है तो वह इसको प्रयोग करें क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है और इसी कारण ये कब्र को दूर करके या स्मुतेन बाउल रखता है या ग्लूटेन फ्री बाडी करता है ये बैट कोलेस्टरॉल को भी रिडियूस करता है यूरिक एसीड की समझ से जिनको हो वे लोग इसके पत्तों को पीस कर लगाए जो ऑईली स्कीन वाले लोग है वे विशेश कर इसका उप्योग करें जिससे की स्कीन को ये प्यूरिफाय करके इंप्रूव करेगा रिपेर करेगा जिससे स्कीन में ग्लूग आएगा और आपके स्कीन और हैर दोनों हल्दी रहेंगे जिनको हार्ट में ब्लॉकेज, डाइबिटीज, पीलिया, फैटी लीवर या सिरोसिस जैसे समस्या है उनके लिए भी यह सबजी अतियुत्तम है इसका जो रस रहता है वह तिक्त और बीटर नेचर का रहता है यानि कि इसमें आकाश और वायूतत की रधानता होती है इसलिए यह उष्ण भी रहता है कफ को पतला करके बाहर करता है खराज, जलन, फीवर के कारण जो एसिट डवलट होता है उसे और जो पेटो में मरोड़े होती रहती है उन सब को परवल खाने से दूरुस्त किया जा सकता है इस सब की निजात पाने के लिए परवल का पाउडर 20 ग्राम एक ग्लास पानी में उबाल कर पीते रहे और अपनी इन समस्याओं को दूर करते रहे इस तरह से हमारे आसपास मौजूद छुटी छुटी चीजों से अपने होने वाली समस्याओं को दूर करें फैदा उठाए आज आपका स्वस्थ है तो कल निश्यत ही सुना रहा होगा तो इन्हीं आशाओं और कोशिशों के साथ फिर अगली वीडियो में नई जैनकारी लेकर हाजिर होएंगे तब तक के लिए आग्ये चाहेंगे नमस्क्राइब